Hello friends, welcome to Bhavana's Kitchen. Friends, आज हम लोग बनाने वाले हैं bhelpuri. और bhelpuri खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटी होती है और बिल्कुल मार्केट स्टाइल bhelpuri की रेसिपी को आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आइए फ्रेंड, हम शुरू करते हैं हम अपनी इस मज़ेदार रेसिपी को। तो सबसे पहले हमको लेने होंगे मुरमुरे। तो मुरमुरे आपको मार्केट में मिल जाएंगे। तो यहाँ मैंने एक बाउल के अंदर दो मीडियम साइज़ की कटोरी से मुरमुरे को रख लिया है। आपको जितने भी साइज़ की बनानी है आप उतनी बना सकते हैं। तो उसके बाद अब यहाँ मैंने एक प्याज काट के रखा हुआ है मीडियम साइज़ का। अब मैं उस प्याज को इस मुरमुरे में मिला लूँगी। आप अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो आप इसमें दो प्याज भी कट कर सकते हैं। अब मैं इसमें मिलाऊंगी एक बारीक कटा हुआ टमाटर। फिर हम इनको इसमें डाल लेंगे। अब इसके बाद हम लेंगे मूंगफली। तो मैंने तो मैंने बाज़ार से कुछ कच्ची मूंगफलियाँ ख़रीदी थी, उनको मैंने रोस्ट कर लिया था पाँच मिनट। तो अब हम उसको इसमें मिला लेंगे मूंगफलियों को। फिर हमने यहाँ पे लिया नमकीन। तो यहाँ मैंने खट्टा मीठा नमकीन ली है, आप कोई सी भी नमकीन ले सकते हैं और आप सेव भी ले सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची। तो मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्ची काट के रखी हुई है बारीक, उसमें मिला लेंगे। अब हमने यहाँ पे रखा है नींबू का रस, इसमें हम नींबू का रस मिलाएंगे। अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च, लाल मिर्ची डाल देंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर आप थोड़ा सा डालिए, क्योंकि जो हमारी हल्दी है वो कच्ची है, तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। वो थोड़ा सा हमने कलर के लिए डाला है। फिर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपनी bhelpuri को। देखिए फ्रेंड, हम अपने अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने कोन बनाया हुआ है पेपर का। जैसा आप लोग मार्केट में bhelpuri खाते हैं ना, वैसे ही आज मैं आपको सर्व करूँगी। आप इसको प्लेट में भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको इस कोन के अंदर डाल के थोड़ा मार्केट स्टाइल लाने के लिए इसमें सर्व कर रही हूँ। हम इस कोन में आराम आराम से अपनी bhelpuri को रखते जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी टेस्टी लग रही है। इसका टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आपको लगेगा नहीं कि आपने घर में बनाया होगा। आप जब इसको खाएंगे तो आपको लगेगा कि आपने मार्केट से ही ख़रीदा है। तो हमारी bhelpuri बिल्कुल ही रेडी हो चुकी है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इसको निकालेंगे और खाएंगे। आप भी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिए। ये रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है, खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी bhelpuri की रेसिपी, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और thank you so much for watching this video. Please आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए।